नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी pension धारक हैं या कर्मचारी हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि केंद्र सरकार की तरफ से pension और कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर निकल कर आ रही है। दोस्तों, कुछ नियमों में भी बदलाव होने जा रहा है, जिसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहा हूं। साथ ही दोस्तों, pension व सैलरी में भी भारी बढ़ोतरी होने जा रही है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि काफ़ी लंबे समय से 18 माह DA एरियर को लेकर इंतज़ार किया जा रहा है कि उनका जो रुका हुआ भत्ता है वह कब दिया जाएगा। तो दोस्तों, जो नई अपडेट 18 माह ईयर को लेकर आई है, एरियर को लेकर आई है दोस्तों, वह क्या है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, चाहे आप राज्य कर्मचारी हों या फिर केंद्र कर्मचारी हों, तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। मैं आपको यहाँ पर सभी कर्मचारियों की और pension धारकों की जानकारी लेकर हाजिर हो चुका हूँ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि जो भी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी वह केंद्र सरकार द्वारा और राज्य सरकार द्वारा जो भी नया अपडेट जारी किया जाता है उसी के माध्यम से हम आप तक जानकारी पहुंचा पाते हैं, या फिर मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जो भी जानकारी रिलीज होती है उसी के माध्यम से हम आप तक जानकारी पहुंचा पाते हैं। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों दोस्तों केंद्र कर्मचारियों और pension धारकों के लिए बड़ी खबर निकल कर आ चुकी है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि राज्य सरकार के द्वारा कर्मचारियों के लिए नए साल से पहले ही तोहफा जारी कर दिया गया है। वहीं दोस्तों, राज्य सरकार के जितने भी कर्मचारी हैं उनके महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी करने का ऐलान भी कर दिया गया है। यानी कि यहाँ पर अब सभी कर्मचारियों को इकतीस प्रतिशत बढ़ाकर लाभ दिया जाएगा। दोस्तों, इसमें pension भोगी भी शामिल होंगे, यानी कि नए साल से पहले ही कर्मचारियों को तीन प्रतिशत बढ़ोतरी करके उनको महंगाई भत्ता दिया जाएगा। वहीं दोस्तों, राज्य के अधीन आने वाले ढाई लाख से ज़्यादा कर्मचारियों तथा पचास हज़ार से अधिक pension धारकों को महंगाई भत्ते का लाभ दिया जाएगा। दोस्तों, तीस प्रतिशत डियरनेस अलाउंस और महंगाई भत्ते के बाद कर्मचारियों की सैलरी में सबसे बड़ा जो उछाल है वह आपको देखने को मिल रहा है। दोस्तों, एक जनवरी 2022 से पहले ही कर्मचारियों को यह तोहफा दिया गया है। मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, सभी राज्यों के द्वारा अलग-अलग तरह से जो नियम हैं वह लागू किए जा रहे हैं। वहीं एक बड़ा राज्य दोस्तों जिसमें नियम लागू किए गए हैं कि जितने भी कर्मचारी हैं, कर्मचारी रिटायर होते हैं, अपनी pension को लेकर इधर उधर भटकना होता है pension बनवाने को लेकर, लेकिन दोस्तों अब उनको भटकना नहीं पड़ेगा। दोस्तों वह राज्य कौन सा है उसके बारे में भी मैं बताऊंगा और कई बड़े लाभ भी घोषणा के साथ लागू किए गए हैं जिसकी जानकारी मैं आपको दूंगा। अगर आप कर्मचारी हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा आवाज़ करिएगा। वहीं दोस्तों जानकारी दी गई है कि राज्य के मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक में सभी केंद्र कर्मचारियों और pension भोगियों का महंगाई भत्ता बढ़ाने का भी ऐलान किया गया है। यानी दोस्तों जो महंगाई भत्ता है उसको बढ़ाई बढ़ा कर दिया जाएगा और जो 18 माह एरियर का रुका हुआ है काफ़ी महीनों से, उसके लिए भी एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, उसकी भी जानकारी मैं आपको यहाँ पर दे देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि तीन फीसदी महंगाई भत्ता बढ़ाने का ऐलान कैबिनेट बैठक में पास हो चुका है, जिसे मंजूरी भी मिल गई है। दोस्तों अभी तक राज्य के कर्मचारी कर्मचारियों को अट्ठाईस फीसदी डियरनेस अलाउंस दिया जाएगा, दिया जाता था। वहीं दोस्तों जो अब बढ़ाकर आपके इकतीस प्रतिशत कर दिया जाएगा। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी pension धारक हैं उनकी pension में भी काफ़ी इजाफा आपको देखने को मिलेगा और जो कर्मचारी हैं कर्मचारियों की सैलरी में भी बड़ा इजाफा आपको देखने को प्राप्त होगा। दोस्तों तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी होने के बाद जो महंगाई भत्ता है उसमें काफ़ी आपको इजाफा देखने को मिलेगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो महंगाई भत्ता है यह कब से आपको लाभ दिया जाएगा उसकी भी जानकारी यहाँ पर दी गई है। जुलाई 2021 से सभी को जो महंगाई भत्ता है वह बढ़ाकर दिया जाएगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि काफ़ी लंबे समय से 18 माह DA एरियर रुका हुआ है। तो दोस्तों हो सकता है कि आपको 1 जनवरी 2022 को ही इसका लाभ दिया जा सके। हालांकि अभी तक कोई ठोस जो अपडेट है वह नहीं मिल पाया है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों बताया जा रहा है कि 31 दिसंबर 2021 को कैबिनेट बैठक फिर से होनी है, जिसमें 18 माह एरियर को लेकर चर्चा हो सकती है। दोस्तों, जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा तो उसकी भी जानकारी आपको दे दी जाएगी, लेकिन जो नए यहाँ पर नियम लागू किए गए हैं उन सभी नियमों के बारे में मैं आपको यहाँ पर एक एक नियम आपको बताऊंगा। दोस्तों, इस फैसले के बाद पचास हज़ार से अधिक pension धारकों के बीच जो खुशी की लहर है वह दौड़ पली पड़ी है। वहीं दोस्तों, ढाई लाख से अधिक कर्मचारियों को नए साल पर तोहफा मिलने जा रहा है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि सभी कर्मचारियों को जनवरी 2022 से सैलरी में ज़बरदस्त बढ़ोतरी देखने को दोस्तों मिलेगी, क्योंकि नया साल आ रहा है और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि विधानसभा भी, विधानसभा चुनाव भी काफ़ी नज़दीक है। तो अलग-अलग पार्टी के जो सदस्य हैं वह नई-नई घोषणा कर रहे हैं और बड़े-बड़े जो घोषणाएं हैं वह भी हो रही है। तो दोस्तों, यह आप समझ सकते हैं कि जो विधानसभा चुनाव है इसके चलते क्या-क्या यहाँ पर घोषणा की जा रही है, क्या-क्या बड़े-बड़े आश्वासन दिए जा रहे हैं, किसी pension को लेकर तो किसी के महंगाई भत्ते को लेकर। लेकिन कर्मचारियों की जो समस्या है उसका समाधान अभी तक नहीं हो पाया है। दोस्तों, यहाँ पर जो भी जानकारी दी जाएगी आपको सही और सटीक जानकारी दी जाएगी, आपको किसी भी प्रकार का भ्रमित नहीं दिया किया जाएगा। हम आपको अपनी तरफ से कोई भी जानकारी नहीं दे पाते हैं, केवल और केवल जो भी राज्य सरकार द्वारा या फिर केंद्र सरकार द्वारा अपडेट जारी होता है उसी के अनुसार हम आप तक जानकारी पहुंचा पाते हैं। तो कोई भी कर्मचारी निगेटिव कमेंट ना करें, क्योंकि दोस्तों हम अपनी तरफ से आपसे कोई भी जानकारी नहीं देते हैं। आपको बता दें कि केंद्र की मोदी सरकार द्वारा केंद्र कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए महंगाई भत्ता और महंगाई राहत को अट्ठाईस फीसदी से बढ़ाकर इकतीस फीसदी कर दिया गया है, जिसका लाभ एक करोड़ कर्मचारियों को दिया जाएगा। तथा दोस्तों, अन्य राज्यों में भी कई तरह की जो बढ़ोतरियां हैं, जो महंगाई भत्ते हैं, काफ़ी इजाफा देखने को आपको मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर आपको बताऊं, राजस्थान राज्य में यहाँ पर कुछ नियम लागू किए गए हैं और कर्मचारियों को बड़ा तोहफा भी यहाँ पर दिया गया है। वहीं दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मुख्यमंत्री द्वारा केंद्र कर्मचारियों तथा pension भोगियों को, यानी कि जो राज्य कर्मचारी हैं, उनको बड़ी सौगात दी गई है, जिसको देखते हुए यह लाभ उन्हें अगले माह से ही मिलना शुरू हो जाएगा। सैलरी और pension में बढ़ोतरी के बाद सभी कर्मचारियों और pension लाभार्थी को जो है दोस्तों बड़ी खुशी यहाँ पर मिल रही है। और वहीं दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया शुरुआत में ही कि एक बड़े राज्य को यहाँ पर बड़ी सौगात दी गई है। जैसे कि राज्य कर्मचारी या फिर केंद्र कर्मचारी रिटायर होते हैं तो दोस्तों उनको अपनी pension बनवाने के लिए काफ़ी दस्तावेजों की जो प्रक्रिया है, प्रक्रियाओं से गुजरना होता है, दस्तावेज बनवाने होते हैं। लेकिन अब वह सभी दस्तावेज जो है दोस्तों आपको नहीं बनवाने होंगे, क्योंकि राज्य सरकार द्वारा वह सभी दस्तावेजों को समाप्त कर दिया गया है। तो दोस्तों वह कौन-कौन से दस्तावेज है और कौन बनवा सकता है, यह जो नियम है राजस्थान राज्य में लागू किए गए हैं। वहीं दोस्तों, जब तक आप अपना मृत्यु प्रमाण पत्र जमा नहीं करेंगे उसके बाद आपकी pension बराबर आती रहेगी, यानी कि जो आपकी pension है वह दोस्तों अब आपको बैंक से नहीं मिलेगी, बल्कि राज्य सरकार द्वारा वह pension ट्रांसफ़र की जाएगी। दोस्तों, पहले क्या होता था कि किसी भी कमी होने के कारण pension रोक दी जाती थी, लेकिन अब आपकी pension बिल्कुल नहीं रुकेगी और लगातार आपकी pension आती रहेगी। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह राजस्थान राज्य द्वारा नियम लागू किया गया है, जिसके चलते सभी pension धारकों की जो खुशी है दोस्तों वह बढ़ गई है। अब किसी भी पेन किसी भी कर्मचारी की pension नहीं रुकेगी, किसी भी pension धारक की जो pension है वह नहीं रुकेगी, लगातार उनके अकाउंट में आती रहेगी। सही दोस्तों, जो आपको समय लगता था अपनी pension बनवाने के लिए, दो चार महीने बेकार होते थे pension बनवाने के लिए, डॉक्यूमेंट तैयार करने के लिए, अब वह भी समाप्त हो चुका है, क्योंकि सरकार द्वारा आप स्वयं ही जो बैंकों से डाटा है वह इकट्ठा कर लिया गया है और दोस्तों सीधा अब pension आपके अकाउंट में आएगा और बढ़ाकर आपको pension दी जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपका कोई भी सवाल है आप सीधे कमेंट बॉक्स में जाकर सवाल कर सकते हैं, आपके प्रत्येक सवाल का जवाब दिया जाएगा। वहीं एक तारीख से यानी कि एक जनवरी 2022 से आपको बढ़ाकर भी pension दी जा सकती है। हालांकि अभी तक ऐसा कोई अपडेट नहीं आया है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि 31 दिसंबर 2021 को नई बैठक होने जा रही है, जिसमें नए फैसले लिए जा सकते हैं। जैसे ही कोई अपडेट आएगा, जो भी नया फैसला लिया जाएगा उसकी अपडेट आपको तुरंत दे दी जाएगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को प्रेस करके रखें। तो अगर आपका कोई भी सवाल हो तो सीधा कमेंट बॉक्स में जाकर सवाल कर दीजिए, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। दोस्तों, आपसे आते हैं आपसे इजाज़त और चाह मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।